कुल्लू जिला में पुलिस विभाग ने न्यू ईयर मनाने के लिए बाहरी राज्यों से आने वाले सैलानियों के लिए मास्टर प्लान तैयार किया है। एसपी कुल्लू गौरव सिंह ने बताया कि नए साल के लिए कुल्लू मनाली में हज़ारों वाहन हर दिन आ रहे हैं। इसके चलते मनाली में 130 पुलिस जवान तैनात किए हैं। मणिकर्ण में 40, तीर्थन में 15 और जलोड़ी जोत में भी 15 पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। उन्होंने कहा कि पिछले 24 घंटों में ओवरटेकिंग के 50 वाहनों के चालान किए गए हैं। वहीं टनल के अंदर हुड़दंग मचाने वाले 25 पर्यटकों को गिरफ़्तार किया गया है।
मणिकरण, तीर्थन, बंजार, जीभी, इन सभी स्टेशंस पर न्यू ईयर के उपलक्ष्य में कई सारे टूरिस्ट के आने की संभावना है और हैवी रश इसमें एंटिसिपेटेड है, जिसमें टूरिस्ट की safety, traffic management, law and order की व्यवस्था के लिए कुल्लू पुलिस ने फोर्स को काफ़ी स्ट्रेंथन किया है। इसमें हमने एडिशनल रिजर्व्स भी बटालियन से मंगाई हैं। इसमें मनाली में 130 पुलिसमैन की टीम डिप्लॉय की गई है, जो मनाली से लेकर अटल टनल रोहतांग के साउथ पोर्टल तक एक्टिव रहेगी और जलोड़ी, तीर्थन और जीभी में 15-15 लोगों की एक टीम कॉन्स्टिट्यूट की गई है, जो वहाँ की एक्टिविटीज़ पर नज़र रखेगी। इसके साथ ही मणिकरण टूरिस्ट एरिया में 40 लोगों की एक टीम को स्टेशन किया गया है, जो वहाँ पर ट्रैफिक मैनेजमेंट और टूरिस्ट सेफ्टी के लिए एक्टिव है। इसमें मनाली में ट्रैफिक व्यवस्था को सुचारू रूप से बनाए रखने के लिए ट्रैफिक को स्टैगर करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि थाउजेंड्स ऑफ व्हीकल्स इसमें जो है एंटिसिपेटेड है, जो मनाली टाउन की कैरिंग कैपेसिटी के अनुकूल नहीं है। और साथ ही इसमें एक बॉटलनेक जो बेली ब्रिज की है, जहाँ से वन बाय वन करके व्हीकल निकल पाते हैं, तो इसके लिए इस ट्रैफिक को स्टैगर करना पड़ेगा। जो ये स्टैगरिंग ग्रीन टैक्स बैरियर से मनाली से स्टार्ट हो जाएगी। इसमें हर 500 और 1000 व्हीकल क्रॉस होने पर इसमें थोड़ा डिले इंट्रोड्यूस किया जाएगा, जिससे ट्रैफिक स्लोली मूव कर सके। उसके बाद पलचान से लेके साउथ पोर्टल अटल टनल तक नो ओवरटेकिंग जोन बनाया गया है। इसमें चूँकि हज़ारों टूरिस्ट होते हैं, व्हीकल्स होते हैं, तो इसमें ओवरटेकिंग करने से एक्सीडेंट का खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और जाम की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। इसलिए इस नो ओवरटेकिंग जोन में ओवरटेकिंग करने पर हैवी फाइन भी होगा और इसके साथ ही जो भी ओवरटेकिंग करेंगे उनको वहाँ से उस वक्त तक जाने नहीं दिया जाएगा जब तक rest of the traffic clear नहीं हो जाता। टूरिस्ट और जो लोकल बसेस के रूट को संचालित करने के लिए उनको भी स्टैगर्ड किया गया है। जैसे मणिकरण को जाने वाली 25 से 30 बड़ी बसेस जो आ रही हैं उनको हाथीथान और भुंतर के पास ही रोका जा रहा है और यहाँ से उनके बीच में जो है डिले इंट्रोड्यूस करके ही उनको आगे भेजा जा रहा है, क्योंकि आगे रोड्स नैरो हैं और बसेस के जाने से वहाँ ट्रैफिक जाम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। और इसी तरह से मनाली और तीर्थन के क्षेत्र में जाने वाली बसेस को भी इसी तरह से स्टैगर किया जाएगा, वन बाय वन करके इनको अलाउ किया जाएगा। और अगर ट्रैफिक रश और टूरिस्ट का रश टूरिस्ट एरिया जैसे मणिकरण, तीर्थन या मनाली में ज़्यादा हो जाता है तो बसेस को आउटर पेरीफेरी तक ही सीमित रखा जाएगा।
Divya Himachal TV के लिए कुल्लू से मोहर सिंह पुजारी के साथ सुशांत शर्मा की रिपोर्ट।